एंड्रोइट सीखना अब हो गया है और भी आसान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नित्मे पार्टकास्ट और आपकी तमाम तर कुई रिस्का रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बद जाए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेर सारी मालुमाद ओनली ओन एंड्रोइट ब्लाइड कैफे वेलकम तो एंड्रोइड ब्लाइड कैफे योट्यूब चैनल दोस्तो एक बहुत ही कंप्रिहंसिव और शॉर्ट वीडियो के साथ मैं अमजद सुहेल और यूट्यूब का एक यूनीक फीचर जो कबसे आ चुका हुआ है यूट्यूब में लेकिन बहुत सारे दोस्तों को उसका यूज नहीं आता तो आज आपको उसका यूज बताने के लिए मैंने सुचा कि एक चोटी सी वीडियो भी आप लोगों के लिए एक लेता हुआ हूँ तो दोस्तों ये वीडियो जो है ये बहुत ही जबरदस्त होने वाली है उससे पहले कि इस वीडियो को मैं शुरू करूं बकाईदा तोर पर मैं आप लोगों को ये कहना चाहूंगा कि आप लोग अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें शेयर करें और वी उनको किस किसम की वीडियो जो है वो चाहिए होती है तो चले शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को तो मियूजिक मेरा खाले ज़रा तोड़ा सा ज्यादा हो गया थोड़ा से थाम कर लेते हैं इसको जी तो दोस्तों यूट्यूब अगर हम लोग खोलें तो बॉटम पे जहाँ menu bar होती है वहाँ पर 5 बटन आपको मिलते हैं तो पहला बटन जो आपको मिलेगा वो यह है home बटन जो है वो आपका selected है और आगे हम चलते हैं short का बटन है create button basically आज की इस वीडियो में हमारे जो focus रहेगा वो create का बटन होगा तो चलिए create का बटन को हम press कर लेते हैं double tap कर लेते हैं इस पर create close button जो ही हम create का बटन को double tap करते हैं यानि यूँ कहें mostly लोग हमारे दोस्ट जो है और आपको बंद करना है इसको by chance आपसे खुल गया है तो आप वहीं पर ही double tap करके इसको close भी कर सकते हैं anyways let's move ahead swipe करते हैं देखते हैं कौन-कौन सी options है options तो इसमें 3-4 आएंगी लेकिन हमारे काम की सिरफ इसमें एक option होगी चलिए आपसे जिकर करते हैं उस option का यहां से वीडियो अपलोड हो सकती है short आप लोड बनाए especially तो वो आप यहां से अपलोड कर सकते हैं वैसे भी कोई भी वीडियो आप ब्राउज करके अपने mobile से यहां पर अपलोड कर सकते हैं live जा सकते हैं इदर से यह नया feature है और इसमें कोई ना कोई blender हो सकता है कोई ना कोई इसमें कम ही रह सकती है जब भी आप लोग इस feature को use करेंगे anyways you can try it out you can explore that feature as well but today it's not our focus okay so let's move ahead create a post button actually यह हमारा focus रहेगा और इसके अंदर आने वाले कुछ feature जिनको हम लोग explore करेंगे और आप लोग को बताएंगे कि इन feature के function क्या है तो आईए इस पर भी double tap कर लेते हैं create post कब आया है अब चुके हम लोगोंने अभी किसी option को select नहीं किया कोई चीज हमने अपने लिए यहां से select नहीं की choose नहीं की कि हम लोग इसको further move करें इस वज़ा से यह next का button जो है फिलहाल काम नहीं कर रहा तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं देखते हैं और कौन कौन सी option है text poll basically इसके अंदर text poll के अलावा image भी है और कुछ और type के polls भी है इसमें लेकिन being a blind और यानि यूँ कहें कि अगर मैं YouTube को explore करूँ just an ordinary viewer being a blind तो उसमें भी मैं ज्यदा text को ही focus करूँगा क्योंकि वैसे तो हमारे पास image होते हैं तो उनको हम किसी नकिसी application के through जो है वो explore कर लेते हैं लेकिन यहाँ YouTube में वो application यूज नहीं होगी तो इसलिए हम अपने लिए और अपने दोस्तों के लिए वो चीज़ select करेंगे जो accessible होगी तो हम लोग text poll को यहाँ पर ले लेते हैं तो community basically community का मतलब यह है कि जो specific viewers हैं जो हमारे channel को view करते हैं उनके लिए यह बात हो रही community कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं है कोई और चीज़ नहीं है कि जिसको हम लोग कुछ बताना चाहते हैं यह वो community है यानि हमारे दोस्त है specifically blind community जो कि इस channel को ज्यादा focus करती है ज्यादा browse करती है हमारे channel को लेकिन यह कि मैंने देखा है कुछ और भी दोस्तों ने मेरे channel को explore किया है और इसके बारे में अपने comments पास किये हैं not here on the channel otherwise while talking to them they are talking a lot about the channel and they are asking to do a lot more other videos focusing some other topics as well लेकिन वो हमारा focus चुकिए भी फिलहाल नहीं रहेगा कुछ vlog से related बात हुई थी anyways हम किस topic को share नहीं है तो यह text polling का जो तरीका कार है उसमें मैं आपको बताता हूँ आप लोगोंने देखा होगा कई जगा पर check boxes होते हैं कई जगा पर edit fields होती है तो वो different captions के साथ आती है जैसे हमें पहली edit field मिली है तो इसमें हम लोग किसी को अगर हमने इसमें contribute करवाना है comments लेने है polling करवानी है तो उसमें हम लोग यह कह सकते हैं जैसे के एक edit field है पहले हम लोग अपनी community से पोश सकते हैं what type of videos you like है ना यहाँ पर इससे related जो है वो एक आपको button मिलेगा इस option को इस edit field को remove करना अगर आपने तो आप इसको edit field को कम भी कर सकते हैं ज्यादा edit fields हो गई है तो आप किसी एक को remove करना चाहते हैं तो आप उसको remove भी कर सकते हैं anyways जड़ा थोड़ा सा आगे चलते हैं music जड़ा कम हो गया थोड़ा तो थोड़ा सा हमने इसको बरहल फिल्हाल हम अपना studio establish कर रहे हैं तो थोड़े दिनों में आप लोगों को recording का नया तरीका पता चलेगा और इसमें नए तरह की recording आएंगी हमारा sound भी थोड़ा सा change हो जाएगा anyways not now तो चलते हैं थोड़ा आगे एक और इसमें अब अगला edit बॉक्स आ गया है हमारे पास इसमें हम दे सकते हैं कि आप जैसे उपर हमने कुछ पूछे लिया है तो नीचे हम बता सकते हैं कि android related videos और इसके बाद एक और option यानि other technology related videos याना ये option तीन हो गई है इसमें हमारे पास आगे चलते हैं देखते हैं क्या होता है और अब जो है remove option की जो एक option थी हमारे पास एक feature था वो हमें नहीं मिला क्योंकि इसके बाद कोई edit field नहीं आने वाली तो अगर हमारे पॉल में ज्यादा चीज़ें fall कर रही हैं exist कर रही हैं तो हम लोग यहाँ पर edit field इन तीन fields के अलावा भी add कर सकते हैं तो उसके बाद एक add करेंगे इसके बाद फिर आपको add की option आएगी उसमें कर लें जितने भी आप करना चाहें वो करने के बाद हम लोग फिर फर्दर आगे move करेंगे फिलहाल तो हमने text नहीं लिखा तो हमें इसकी post create करने की option नहीं मिलेगी create post का जो हमें यह मिला है यह caption मिली यह यह उसवत काम करेगी जब हम लोग in edit fields में कुछ ना कुछ लिख लेंगे उसके बाद यह चीज जो है वो काम करेगी और फिर आपकी post जो है वो generate हो जाएगी और जो जो हमारे दोस्त जिन्होंने हमारे चैनल subscribe कर रखा है उनको top of the page जब भी वो explore करेंगे YouTube को browse करेंगे तो उनको वहाँ पर उपर वो मिलेगी यह किसी भी किसी form पे यह क्योंकि आज कल YouTube की updates आ रही है तो environment change हो रहा है तो environmental changes की वज़ा से इसका focus change हो सकता है इसकी जगें change हो सकती है इस notification के लेकिन मिलेगा आपको जरूर आप लोगों ने इसको browse करना है जो option आपको अच्छी लगे उसको आपने like करना है ताकि हम तक आपकी राय जो है वो बेहतर अंदाज में पहुंच सके ठीक है जी तो ये था आज का हमारा focus main video बनाने का जो purpose था वो मैं समझता हूँ हम लोगों ने इसको पूरा कर लिया है hopefully you guys will enjoy the video and certainly if someone did not subscribe or share the channel or the videos will certainly do that तो उमीद रखते हैं अच्छे की और अच्छे ही की उमीद होनी चाहिए आपको भी और हमें भी उमीद पर दुनिया काइम और फिर इंशालला अगली किसी वीडियो में आप लोगों से मुलाकात होगी